अपने बेटे काविश को याद और बीवी याने की निशान नहीं मिलने दे रही है बाप बेटे को निशान ने कर दिया है काविश को पिता से बहुत दूर और चाहकर भी अप करण अपने बेटे से नहीं मिल पा रही है अक्टर ने खुद अपने दिल का हाल बयागरा है क्या बोला है करण में और क्या है पूरी खबर चलिए हम आपको चली टॉकी इस पर बताते हैं लेकिन अगर अभी तक आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं दोस्तो हम आपको बता थें कि करण मेहरा अपने बेटे से सो दिन से नहीं मिले हैं और खुद उन्होंने एक पुराना वीडियो अपने बेटे काविश के साथ शेयर करते हुए ये लिखा है उन्होंने लिखा कि सो दिन हो गए मुझे तुम्हें देखे हुए मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ उम्मीद करता हूँ कि जल्द तुमसे मिल पाऊंगा और तुम्हें सबकी बुरी नज़र से बचा पाऊंगा एक पिता का रोल निभा पाऊंगा जो मैं निभाने के लिए इस दुनिया में आया हूँ दोस्तो इससे पहले भी जब 75 दिन हुए थे तो करण महरा ने पोस्ट शेयर की थी और अब 100 दिन हो गए हैं लेकिन निशा पापा को अपने बच्चे से या यूँ बोले करण को काविश से नहीं मिलने दे रही है और करण इसको लेकर काफी जादा परिशान हैं खबरों की माने तो निशा रावल काविश की कस्टिडी मांगना चाती हैं और वो इसके लिए कोड तक जाने को तैयार हैं अगर निशा को कस्टिडी मिलती है तब तो नहीं लगता कि करण कभी भी अपने बेटे से मिल पाएंगे या उसे पिता का प्यार दे पाएंगे आपका क्या है कहना? क्या आपको लगती है ये बात सही? हमें कमेंट्स में लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें